Hello everyone, कैसे हैं आप सब? होप सो आप सभी बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। तो गाइस अभी हम देखने वाले हैं आपकी जो पार्टनर है उनकी इस FULL MOON पे, आज FULL MOON है और वो FULL MOON पे आज क्या फील करेंगे, उनकी FULL MOON का इफ़ेक्ट उनकी फीलिंग्स पे क्या रहेगा, आज उनकी डीपेस्ट CURRENT FEELINGS आपके लिए क्या होगी, क्या बदलाव उनकी फीलिंग्स में आएँगे न्यू मून पे, सॉरी FULL MOON पे। ओके, तो आज FULL MOON है और मैं आपको वीडियो के एंड में एक रिचुअल भी बताऊंगी जिससे आप अपनी लाइफ में अपने पार्टनर को अट्रैक्ट कर सकते हो, ठीक है। So I don't why green candle के लिए मेरा मन हो रहा है, ठीक है। एंड ये एक पिंक कैंडल, ये दोनों हम देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि अभी आपके पार्टनर की CURRENT FEELING क्या है, ठीक है, एंड FULL MOON का क्या असर होगा उनके ऊपर। <laughs> Oh my God, oh my God, I feel आप लिटरली सेपरेशन में आप में से बहुत सारे लोग, ऐसा मुझे लग रहा है। हो सकता है आप लोगों के बीच में थर्ड पार्टी सिचुएशन हो, थर्ड पार्टी फैमिली भी हो सकती है, फ्रेंड्स भी हो सकते हैं गाइस। इट्स ज़रूरी नहीं है कि आपकी लाइफ में जो थर्ड पार्टी है वो you know कोई रोमांटिक ही हो, और हो भी सकती है। I feel आपके पार्टनर ना, मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके इमोशंस बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हाई है। यस, आप देख सकते हो ड्रॉप गिरी है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर या आप लियो हो सकते हैं, ठीक है, कैंसर हो सकते हैं, टॉरस हो सकते हैं, ऐसी एनर्जी मुझे आ रही है। आप ड्रॉप तो देखिए कितनी खतरनाक गिर रही है। मुझे पता क्या फील हो रहा है, आप में से ना बहुत सारे लोग ना बहुत टेंशन में मुझे लग रहे हो अपने पार्टनर को लेके। हो सकता है आपके पार्टनर ने आपको लिटरली बहुत ही गंदे वाला हर्ट किया है, ऐसा मुझे लग रहा है।
सेवन नंबर आपके लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है या सेवन मंथ सिग्निफिकेंट हो सकता है। मुझे लगता है कि आपके पार्टनर ने लिटरली दूसरों की सुन के आपको बहुत जज किया है यार, आपको बहुत ही बहुत ही ख़राब बातें बोली है, इतनी ख़राब बातें कि आप जब याद करते हो तो आपको रोना आ जाता होगा। ऐसी एनर्जी, हाँ जी, ऐसी एनर्जी मुझे आ रही है। वाई हो सकते हैं किसी के पार्टनर, वाई अल्फ़ाबेट से हो सकता है किसी के पार्टनर का नेम। I will कि आपके पार्टनर ने इस रिश्ते में इक्वल गिव एंड टेक नहीं किया है, बिल्कुल भी नहीं, मतलब आपकी कदर ही नहीं की। आप देख रही हो ड्रॉप्स कैसे गिर रही है। मुझे लग रहा है कि इस इंसान ने आपकी कदर ही नहीं की। लोग किसी की भी, कुछ लोगों के पार्टनर ऐसे कि किसी की भी और अट्रैक्ट होना, चीटिंग और I feel कि किसी से भी बात करना, you know आपसे सच छुपाना, ऐसी इनकी एनर्जी थी इससे पहले। मुझे ऐसा लग रहा है कि इनकी लाइफ में कुछ तो, कुछ तो बहुत ख़राब चला है। आप ड्रॉप देख रहे हो कैसे गिर रही है, बहुत ज़्यादा ख़राब चला है। I feel ये लिटरली भगवान से प्रेयर कर रहे हैं कि भगवान मेरी लाइफ में सब कुछ ठीक कर दो। हो सकता है इस इंसान को अपना कर्मा मिल रहा हो, हो सकता है इस इंसान ने बहुत गलत आपके साथ किया हो, मुझे ऐसा लग रहा है। और मुझे पता कैसा भी फील हो रहा है कि आप में से कुछ लोगों के जो पार्टनर है ना, गलतियाँ करके भी अपनी गलती को दूसरों के ऊपर थोप देना कि ये जो सब हो रहा है ना, ये तुम्हारी वजह से हो रहा है, मेरी प्रॉब्लम नहीं है, ये तुम्हारी वजह से हो रहा है, तुमने ऐसा किया तो मैंने ऐसा कर दिया। मुझे ऐसा लग रहा है। ब्लेम गेम्स, और ऐसे छोटे मोटे ब्लेम गेम्स नहीं, बड़े वाले ब्लेम गेम्स मुझे लग रहे हैं इनके, बहुत ही ख़राब वाले, बहुत ही ज़्यादा। मुझे लग रहा है ना कि इस इंसान के सामने किसी का तो फेस सामने आया है, किसी की तो सच्चाई इसके सामने आई है। हो सकता है ये कोई ऐसे लोग हो जो प्रिटेंड ऐसा करवा रहे थे कि नहीं हम तो बड़े अच्छे हैं आपके साथ, जिनकी बातों में आके इसने, इन्होंने आपके साथ गलत किया हो। देखो आपको ना गाइडेंस आ रही है, सॉरी आपको बीच में, मुझे ऐसा लग रहा है कि देखो गाइस, अगर इस पार्टनर ने आपकी, आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया और अब आप लिटरली डिप्रेस्ड हो, सेपरेशन में हो और लिटरली बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे हो कि you know आपको किसी किसी को आप में से खोने का डर मुझे बहुत लग रहा है कि you know मेरे पार्टनर कहीं मुझे छोड़ के ना चले जाए, है ना, हम सब कुछ ख़त्म ना हो जाए। गाइस डरिए मत, जो डर होता है ना वो नेगेटिविटी को जन्म देता है। मैं आपको बात बताऊँ, लिटरली नेगेटिविटी को जन्म देता है।
नेगेटिव मत सोचिए, सरेंडर की एनर्जी में आइए, विश्वास रखिए खुद पे कि यूनिवर्स आपके लिए जो करेंगे बेहतरीन करेंगे। आपको नेगेटिव नहीं सोचना है, नेगेटिव नहीं सोचना, डरिए मत। आप जितना इस इंसान को लिटरली याद करोगे, रो धो के याद करोगे, देखो इमोशंस होते हैं, आई कैन अंडरस्टैंड, इमोशंस होते हैं। हम अगर किसी के साथ किसी रिश्ते में हैं तो लिटरली इमोशंस होते हैं, हम किसी को मिस करते हैं, हमें हर्ट भी होता है, इट्स ओके, बट आपको उस एनर्जी में फिक्स नहीं रहना है, आपको अपने ऊपर फोकस करना है। जितना आप सामने वालों को चेज़ करोगे उतना ही वो आपसे दूर भागेगा, ऐसी एनर्जी मुझे लग रही है। और आपके पार्टनर की इस टाइम की जो करंट फीलिंग है ना, आपके पार्टनर लिटरली भगवान से प्रेयर करेंगे, भगवान से हाथ पैर जोड़ के प्रेयर करेंगे कि भगवान प्लीज़ हमारे रिश्ते में सबको ठीक कर दे। क्योंकि ये ये पता क्यों होगा, क्योंकि जब सामने वाले को आईना मिल जाता है ना, मुझे ऐसा लग रहा है कि लिटरली थर्ड पार्टी अगर आपके रिश्ते में थी तो वहाँ से तो मतलब इनको या तो लिटरली चीट ही मिला है, वो किसी और के साथ सेट होंगे या होगी, ऐसा कुछ हो सकता है। कहीं तो ट्रस्ट टूटा है इनका। आप ड्रॉप्स देखिए कितनी ज़्यादा, you know, अब तो देखो फिर भी थोड़ी शांत हो गई है, ड्रॉप्स कैसे गिर रही थी इससे पहले। मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है आपके पार्टनर की। I feel कि आज रात आपके पार्टनर को लिटरली बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील होगी, लिटरली अट्रैक्शन फील होगी। मैं जो आपके इस रिश्ते का ना अगर देखूँ ना तो आपके इस रिश्ते में धोखे बहुत चले हैं, बहुत ऐसी एनर्जी मुझे आ रही है, धोखे की एनर्जी बहुत ज़्यादा आ रही है, लिटरली बहुत धोखा हुआ है किसी के साथ। मतलब हो सकता है किसी ने, क्योंकि ये एनर्जी पिक कर रही हूँ तो हम आपके पार्टनर की एनर्जी पिक कर रहे हैं, तो यही हो सकता है कि आपके पार्टनर ने शायद ऐसा किया है। कोई बहुत बहुत ज़्यादा रोआ है, बहुत ज़्यादा, और लिटरली रात को बहुत ज़्यादा ऐसी एनर्जी मुझे आ रही है, ऐसी एनर्जी मुझे आ रही है। कोई बहुत ज़्यादा रोया है ये सोच के कि इतना ज़्यादा कि किसी किसी के दिमाग में तो सुसाइड करने का भी है। प्लीज़ गाइस ऐसा ना करें। जैसे आपकी ज़िंदगी में ना एकदम से सब कुछ तहस महस हो गया, इस इंसान ने आपको इग्नोर करना शुरू कर दिया, आपसे बात करनी बंद कर दी, ऐसी एनर्जी मुझे आ रही है।
ऐसा लग रहा है मुझे जैसे कि आपके जैसे जैसे आपने हिम्मत ही कहीं ना कहीं तोड़ दी हो। आपकी हिम्मत, आपका भरोसा इतने बुरे तरीके से टूटा है कि आप शायद सामने अब ज़िंदगी में किसी पे सही से भरोसा ना कर सको, ऐसा मुझे फील हो रहा है। You know आप, मुझे लग रहा है ना कि आपके पार्टनर ना एक इमेजिनेशन में जी रहे थे, एक ऐसी दुनिया में जी रहे थे जहाँ पे उन्हें लगता था कि मैं चीज़ों को हाइड करूँगा और सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा, मैं चीट करके निकल भी आऊँगा और किसी को पता भी नहीं चलेगा। पर गाइस क्या होता है ना, जो कर्मा होता है वो कहीं ना कहीं से तो निकलेगा ही, आज नहीं निकलेगा, कल नहीं निकलेगा, कभी तो निकलेगा। अगर आपके पार्टनर ये सोच रहे थे ना कि मैं कुछ भी किसी के साथ चीट करके किसी का दिल तोड़ के you know अपने दिल का सोचूं, तो ज़्यादा टाइम नहीं है, कहीं ना कहीं वो चीज़ निकलेगी, ठीक है। जो ये धोखा, ठीक है, ये चीटिंग, किसी के लिए किसी को रुलाना, हर्ट करना, ये चीज़ निकलती है और कहीं ना कहीं ये निकलेगी। उनको ये रियलाइजेशन हो रहा है, निकलेगी, आज नहीं निकलेगी गाइस, एक साल बाद नहीं, दो साल बाद नहीं, तीन साल बाद नहीं, चार साल बाद नहीं, निकलेगी। और जब ये चीज़ निकलेगी ना, ज़रूरी नहीं कि ये लव लाइफ में ही निकले, ये बच्चों पे पड़ सकती है, आपकी हेल्थ पे पड़ सकती है, आपके फाइनेंस पे पड़ सकती है, कहीं भी पड़ सकती है। बट कर्मा एक ऐसी चीज़ है जो आप करोगे वो आपको मिलेगा। मुझे आप में से कुछ लोग तो ऐसा भी फील होते हुए नज़र आ रहा है कि जैसे किसी के दिमाग में ये चलाओ कि नहीं मैं तो, इसने मुझे चीट किया तो मैं भी इसे चीट करूँगा। प्लीज़ गाइस ऐसा ना करें, दूसरों की वजह से अपने कर्म ना ख़राब करें। जो कर रहा है वो अपने कर्म भुगतेगा, आज नहीं कल वो चीज़ आएगी, सामने आएगी, ठीक है। तो अपने कर्म ना ख़राब करें। मुझे ऐसा लग रहा है कि इस टाइम पे आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा फेयर में है, इमोशन में है, अनकंट्रोल इमोशंस हो रहे हैं उनके। मुझे ऐसा लग रहा है आपके पार्टनर झूठ बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं आपसे, लिटरली बहुत झूठ बोल रहे हैं। इल्यूज़न की एनर्जी आ रही है, सच छुपाने का हमेशा ट्राई किया, हाइड रखा, आपको दूर रखा सच से, ऐसी एनर्जी मुझे आ रही है। अभी मुझे जो एनर्जी आ रही है ना वो आ रही है रिग्रेट की, इनको रिग्रेट है, लिटरली भगवान से प्रेयर कर रहे हैं कि कर दीजिए सबको ठीक। अभी ने अहमियत आपकी फील हो रही है कि नहीं मेरे को ऐसा नहीं करना चाहिए था। देखो गाइस एक चीज़ मैं आपको बता दूं, वैसे तो आपका पर्सनल डिसीज़न है, बट जो चीटिंग करना होता है ना वो कोई मजबूरी नहीं होती है, वो इंसान की चॉइस होती है। वो चॉइस कर रहा है कि मुझे इस इंसान को डिच करना है, इसको हम मुझे चीट करना है, ज़बरदस्ती नहीं होती है, कोई मजबूरी नहीं है किसी की।
और अब उन्हें बहुत अट्रैक्शन फील हो रही है, अब उन्हें बहुत याद आ रही है। I think अगर आप लोगों की you know life में थर्ड पार्टी थी, एस अल्फ़ाबेट किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, ठीक है, आई अल्फ़ाबेट किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। I feel cancer, taurus और जेमिनी किसी के पार्टनर हो सकते हैं या आप हो सकते हो, I feel. हम्म। आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा इस टाइम पे ना बहुत अकेला फील करेंगे। आज FULL MOON पे आपके पार्टनर की फीलिंग जो इस टाइम मुझे लग रही है बहुत इमोशनली ड्रेन मुझे लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा, बहुत फीलिंग लो मुझे आ रही है। जैसे जितने भी रिश्ते हो, चाहे उनके भाई बहन हो, you know relatives हो, फ्रेंड्स हो, चाहे वो पार्टीज़ में जा रहे हो, दिल नहीं लग रहा है। वो कहते हैं ना कि आप दूसरों को हर्ट करके, दूसरों का, दूसरों को हर्ट करके आप खुद का तो भला नहीं कर सकते, है ना। अब इन्हें आपकी ना अहमियत, अहमियत का पता चल रहा है। अब इनके दिमाग में क्या चला है कि नहीं, अब मुझे सब कुछ सही करना है। अब, अब ये क्या करेंगे मैं आपको बताती हूँ। इस टाइम पे उनकी जो फीलिंग्स है वो क्या है कि मुझे इस रिश्ते पे काम करना है, ठीक है। ये लिटरली इस आपको लिटरली कांटेक्ट करने का ट्राई कर सकते हैं, आपको लिटरली आपको सॉरी फील कर सकते हैं अगर ये आपको छोड़ के चले गए थे या फिर इन्होंने आपसे कुछ भी ऐसा गलत कहा है तो ये लिटरली आपको सॉरी भी बोल सकते हैं। मुझे लग रहा है ये आपकी ओर ट्रैवल करके भी आ सकते हैं, ऐसी भी एनर्जी है, ट्रैवल करके भी ये आपकी तरफ आ सकते हैं। इन्हें ना अपनी गलतियों का ना पछतावा, मुझे I don't know आप में से कुछ लोगों की या तो मदर इशू है, मुझे मून वाली एनर्जी फील हो रही है, तो हो सकता है यहाँ पे कुछ मदर इशू भी हो, शायद आपके पार्टनर जो भी है, अगर आप मैरिज का सोचो तो हो सकता है आप लोगों के बीच में मदर इशू ज़्यादा हो, ये भी हो सकता है आप मैरिड हो, आपकी बेबी हो, ऐसा भी हो सकता है। ये किसी किसी के लिए था, ठीक है। हम्म। मुझे ऐसा लग रहा है ना इस FULL MOON का जो असर आपके पार्टनर पे होगा वो लिटरली आपके साथ रीयूनियन जाएँगे, ठीक है। अपनी गलती का पछतावा इन्हें होगा, इस रिश्ते पे सोचेंगे कि मुझे इस रिश्ते पे लिटरली काम करना है, लिटरली भगवान से प्रेयर करना है इस टाइम पे। हो सकता है आपको कांटेक्ट भी आए, कंप्लीशन चाहते हैं अब आपके साथ ये। मुझे ऐसा लग रहा है इन्हें अपनी गलतियों का रियलाइजेशन है। हो सकता है ये अट्रैक्शन के चलते इन्होंने आपको you know डिच कर दिया था और अब इन्हें अपनी गलतियों का रियलाइजेशन हो रहा है। न्यू मून का इफेक्ट ही इन पे ये पड़ेगा कि इन्हें अपनी गलतियों का रियलाइजेशन होगा, ये बहुत अकेला फील करेंगे। लिटरली अपने अंतर मन की सुनेंगे कि नहीं मैंने उसके साथ गलत किया, इनको अपनी गलती फील होगी, ये लिटरली सोचेंगे। इन्हें ऐसी वाइब्स आएगी कि नहीं मुझे लिटरली ऐसा प्यार इनके दिलो दिमाग में you know जागेगा दिल में कि नहीं मेरे को अपने पार्टनर के साथ ही रहना है। या आपको ऐसा भी बोल सकते हैं बहुत ही क्रेजी बिहेवियर हो सकता है इनका, बहुत ही पोजेसिव बिहेवियर, सडनली बहुत ही पोजेसिवनेस दिखा सकते हो कि नहीं तुम तो मेरे हो, हम तो साथ रहेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, गलतियाँ उसे माफ़ कर दो, ये वो सो ऐसी एनर्जी मुझे लग रही है कहीं ना कहीं। मुझे लग रहा है ऐसे लोगों से वो रिश्ता तोड़ देंगे जिन लोगों की वजह से आप लोगों के बीच में प्रॉब्लम्स खड़ी हुई है। मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है। लिटरली आपको कम्युनिकेशन आ सकता है, आपके पार्टनर की ओर से आपको कम्युनिकेशन आता। इन्हें अपनी गलतियों का रियलाइजेशन होगा, ये कम्युनिकेशन आपसे करेंगे, ठीक है, माफ़ी आपसे मांगेंगे। FULL MOON KA ASAR मुझे ये लग रहा है इनकी एनर्जी पे। ओके, ये अपनी गलतियों के लिए आपसे लिटरली माफ़ी मांगेंगे कि मुझसे गलती हो गई है, मुझे माफ़ कर दो। अगर आपके बीच में थर्ड पार्टी इशू था तो थर्ड पार्टी इशू ख़त्म हो रहा है। आप टेंशन ना लीजिए, आपको सिर्फ पॉजिटिव एनर्जी में रहने की ज़रूरत है गाइस। अपने ऊपर फोकस कीजिए, ठीक है। एंड ओके, आप विश मांग सकते हो, आपने कोई विश मांगनी है, ठीक है। अच्छा, तो एक रेमेडी मैं आपको बताने वाली थी और सोच रही थी बताने के लिए। आपने आज क्या करना है, आज FULL MOON है, आप मून वाटर भी रख सकते हो, शाम को बाहर रखना है आपको मून की एनर्जीज़ में, जिससे कि आप अगर बहुत ज़्यादा एंजाइटी फील करते हो, डिप्रेशन फील करते हो, तो आप उस वाटर की यूज़ कर सकते हो। नहाने के पानी में, कुकिंग में भी आप यूज़ कर सकते हो। एंड आपको आज क्या करना है, एक प्लेन पेपर लेना है। प्लेन पेपर पे अपनी जो भी आपकी डिज़ायर, आपके रिलेटिव रिश्ते से लेके या जो भी आपकी डिज़ायर है वो लव लाइफ से रिलेटेड हो सकती है, फाइनेंस से रिलेटेड हो, हो सकती है, जॉब से रिलेटेड हो सकती है। तो आपने क्या करना है, लिटरली उस कागज़ पे लिखना है dear universe and three wish, three wish आपने लिखनी है और लिखनी है प्रेजेंट टेंस में। फॉर एग्जांपल, जैसे आपके पार्टनर ने आपको मैरिज कमिटमेंट दे दी है, आपकी मैरिज फिक्स हो गई है, जो भी आप जो भी सेंटेंस लिखोगे वो प्रेजेंट में लिखोगे एंड फील करोगे। आप ट्राई करना ब्लू पेन से लिखे, ठीक है, और नीचे लिखोगे Thank you universe कि मेरी विश फुलफिल फुलफिल करने के लिए, ठीक है। एंड उसके बाद उसको फोल्ड करना है। फोल्ड अपने तरफ करोगे, जैसे ये कागज़ है तो अपनी तरफ फोल्ड करोगे, एक बार ऐसे और एक बार ऐसे, मतलब टोटल उसमें दो फोल्ड आप करोगे, ठीक है। फोल्ड करने के बाद आप उसको बर्न कर दोगे। आप ध्यान से बर्न कीजिएगा, खुद का ख्याल रखिएगा। बर्न करने के बाद आप क्या करोगे, उसको, उसके जो एशेस है उसको मून को देख के अपनी विश फुलफिल का फील करोगे कि मेरी विश फुलफिल होगी और thanks कहोगे, ठीक है। हो सकता है आज के दिन आप मंत्रा सुनो, जितना पॉजिटिव हो सकते हो हो जाना, क्योंकि क्या होता है ना, मून जो साइकिल्स हमारे होते हैं वो बहुत ज़्यादा you know हमारे ऊपर बहुत हमारी इमोशनल साइड पे बहुत फ़र्क पड़ता है इससे, ठीक है। एंड आपको ये रेमेडी करके भूल जाना है एंड ख़ुद पे फोकस करना है। एंड देखिए आपकी लाइफ में कितने सारे मिरेकल्स क्रिएट होंगे। मून वाटर आप अगर रखोगे तो डेली उस मून वाटर से जब भी आप वाटर पियोगे उसमें अपनी इंटेंशन आपने डालनी है कि यूनिवर्स मेरी विश फुलफिल हो गई है, मैं बहुत स्ट्रांग हूँ, मेरी लाइफ में सब कुछ ठीक हो गया है। और उस मून वाटर को आप रेगुलर पीजिए अर्ली मॉर्निंग सुबह, ठीक है। एंड आज अफर्मेशंस का आप कर सकते हो, और स्पेशली टुडे आज FULL MOON है तो आप मून मंत्रा यूज़ कर सकते हो, ठीक है, अपनी हीलिंग के लिए। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। चाहती हूँ भगवान आपकी सारी विश को फुलफ़िल करे एंड ये FULL MOON आपकी लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ लेके आए। तो अपना ख्याल रखिएगा and take care, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।